किसान भाइयों नमस्कार, मैं आपका दोस्त पारस धाकड़। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एग्रीकल्चर इंफॉर्मेशन। दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। इस वीडियो में हम बात करेंगे मिर्च की फसल में पीलापन आने के पांच प्रमुख कारण के बारे में। जैसा कि दोस्तों मिर्च की फसल में पीलापन आ जाने के कारण पौधे में हरापन नहीं रहता है, पौधे में फूल झड़ने की समस्या आ जाती है, पौधे में मिर्च नहीं लग पाती है। अगर पौधे में ज़्यादा पीलापन है तो उसमें वायरस का अटैक भी ज़्यादा देखने को मिलता है। यानी कि मिर्च की फसल में पीलापन की समस्या का नियंत्रण कैसे करें, इसके लिए कौन-कौन से खाद डालें या कौन-कौन से स्प्रे करना चाहिए, इसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो दोस्तों आप हमारा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक किसान साथियों के साथ शेयर भी ज़रूर करें। दोस्तों मिर्च की फसल में पीलापन आने का पहला कारण होता है रस चूसक कीट। अगर मिर्च की फसल में सफ़ेद मच्छर, थ्रिप्स, माइट्स वगैरह रग रही हैं और वह पत्तों का रस चूस रहे हैं तो उसके कारण भी मिर्च की फसल में पीलापन की समस्या देखने को मिल सकती है। दूसरा कारण पानी अधिक देने से। जैसे कि दोस्तों अगर आप जल्दी जल्दी मिर्च की सिंचाई कर रहे हैं, उसमें नमी अधिक मात्रा में बनाए रख रहे हैं तो उसके कारण भी मिर्च की फसल में पीलापन देखने की समस्या आ सकती है। तीसरा कारण मौसम में उतार चढ़ाव। जैसा कि दोस्तों अगर मौसम साथ नहीं दे रहा है, बादल छा रहे हैं, कम कम बारिश हो रही है, हल्की फुल्की बारिश हो रही है, तो इसके कारण भी आपको मिर्च की फसल में पीलापन देखने को मिल सकता है। चौथा कारण एनपीके की कमी के कारण। अगर मिर्च की फसल में नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास की कमी हो रही है तो आपको समय-समय पर इनका स्प्रे करना चाहिए या फिर आपको ज़मीन में आपको इसकी ग्रेड बनाकर ज़मीन के अंदर चलाना भी बहुत ज़रूरी होता है। छठा कारण ज़्यादा तापमान के कारण। दोस्तों अगर समय पर ज़्यादा तापमान हो रहा है, अगर ज़्यादा ठंड न पड़ रही है, ज़्यादा गर्मी हो रही है, तापमान साथ नहीं दे पा रहा है, अगर जिन तापमान की पौधे को आवश्यकता होती है उससे ऊपर तापमान जा रहा है तो यह भी मिर्च के फसल में पीलापन आने का प्रमुख कारण होता है। तो जैसा कि दोस्तों आपने देखा होगा कि हमने मिर्च की फसल में पांच कारण बताए हैं पीलापन आने। अगर ये पांचों कारण आपके मिर्च की फसल में हो रहे हैं तो आपकी मिर्च की फसल में पीलापन आ सकता है। तो दोस्तों इनको दूर करने के लिए आपको मिर्च की फसल में कुछ खाद का प्रयोग करना बहुत ही ज़रूरी होता है। पीलापन दूर करने के लिए आपको मिर्च की फसल में एक एकड़ के लिए आपको कैल्शियम नाइट्रेट पाँच किलो और आपको बोरान 250 ग्राम को आपस में मिक्स करके आपको पौधे की जड़ों से पाँच से दस सेंटीमीटर दूर गड्ढा खोदकर उस गड्ढे में डालकर गड्ढे को वापस बंद कर देना चाहिए और उसके बाद में आपको सिंचाई कर देना चाहिए। इस प्रकार अगर आप मिर्च की फसल में इन दो खाद का प्रयोग करते हैं तो आप मिर्च की फसल में पीलापन की समस्या का नियंत्रण पा सकते हैं। और अगर मिर्च की फसल में ज़्यादा कलर पाना चाहते हैं तो आप मिर्च की फसल में टॉनिक का उपयोग भी कर सकते हैं। मार्केट में अनेक प्रकार के टॉनिक आते हैं, जैसे कि कृषि रसायन कंपनी का पोषक सुपर, जोई सुपर, इसके अलावा फेंटाक प्लस, पीआई कंपनी की बायोविटा, इनमें से किसी भी प्रकार के एक टॉनिक का आप उपयोग करके मिर्च की फसल में पीलापन की समस्या से नियंत्रण पा सकते हैं। अगर इन सभी का प्रयोग करते हैं तो मिर्च की फसल में ज़्यादा फुटाव देखने को मिलेगा, ज़्यादा फूल और फल आएंगे तो आपके मिर्च भी ज़्यादा आएगी और पैदावार भी ज़रूर बढ़ेगी। दोस्तों बस आज के वीडियो में इतना ही। जानकारी अच्छी लगी है और आपको और कुछ जानकारी चाहिए तो हमें कमेंट अवश्य करें। धन्यवाद। जय जवान जय किसान।